हेलो फ्रेंड्स, आपका Gita's World में स्वागत है। और आज जो मैं recipe बना रही हूँ वो है parwal. Parwal की आपने बहुत तरह की सब्ज़ी बनाई होगी। आज जो मैं बनाऊँगी ना, बहुत ही झटपट बनने वाली, बहुत कम मसालों में बनने वाली और बहुत ही स्वादिष्ट और टेस्टी, देखने में भी बहुत ही अच्छी। सबसे पहले मैंने parwal लिया है, parwal को अच्छे से धो लिया है और अब इसे हम बीच में से एक बीच में से तो कट लगाएँगे, यानी कि एक parwal में हम चार टुकड़े कर रहे हैं। और आपको दिखाते हैं, पहले ऊपर और नीचे का दोनों साइड का मैं काट के अलग करेंगे। फिर इस तरह से पहले मैं इसे बीच में से कट लगाऊँगी, उसके बाद फिर से ऐसे बीच में से कट लगाने का है इस तरह से। अब इसी तरह से मैं सारे parwal को कट लगा लूँगी। और ये सब्जी जो है गर्मी का सीज़न चल रहा है, इसमें जितना कम मसाला हो सके खाने का मन करता है। बहुत मसाले वाली सब्जियाँ पसंद नहीं आती हैं। ये आपको मसाले वाली लगेगी पर मसाले बहुत कम यूज़ होते हैं इसमें। और इस तरह से हम सारे parwal कट कर लेते हैं। ये देखिए, हमें इतना parwal चाहिए था, हमने इसे इतना कट कर लिया है। अब इसे एक बर्तन में रख देंगे। अब हम आगे के लिए हम जो है इसमें डाल, देखिए इस तरह से हमारे सारे parwal कट हो गए। अब हम लेंगे आलू। आलू को हम अच्छे से धो लिए हैं पहले और उसे भी अब हम छील लेंगे। और इसमें parwal के साथ आप आलू डाल के बनाइए, बहुत अच्छा लगता है। और हमने parwal को जो है एक में चार हिस्से जैसे किए हैं, तो उसी तरह हम आलू को भी थोड़ा सा बड़ी साइज़ में ही रखते कि हमारा आलू छिल गया है। और अब हम आलू भी काट के दिखाते हैं कि हम आलू भी थोड़ा सा उसी हिसाब से हम कट करेंगे। इस तरह से लेंगे। देखिए पहले हमने बीच में से कट लगाया, अब इस तरह से इसमें तीन या चार टुकड़े ही हम करेंगे। साइज़ पे डिपेंड करता है कि कितने बड़े हैं। इसमें तीन हो गए, उसमें दो हुए थे इस तरह से। और कोई बड़ा लगेगा तो बीच में से एक कट लगा देंगे। देखिए ये थोड़ा सा बड़ा लग रहा है तो इसको एक कट लगा देंगे इस तरह से। बस हमें इसी तरह से सारे आलूओं को कर लेना है। अब चूँकि आलू कालो काला हो जाता है इसलिए हम इसे एक बर्तन लेंगे और उसमें पानी में भर के रख देंगे। अब हम लेंगे एक प्याज। प्याज जो है हमारी बहुत बड़ी भी नहीं है, बहुत छोटी भी नहीं है, मीडियम टू बड़ी पे है। इस देखिए मीडियम जैसी है। इसे हम अच्छे से छील लेंगे और छीलने के बाद हम इसे धो भी लेंगे। अधिकतर इसमें थोड़ा सा काला काला सा हो जाता है तो धो लेना ज़्यादा सही रहता है। तो इस तरह से हम प्याज को छील लेते हैं और साथ में धोकर साफ़ कर लेंगे। अब जो है हम प्याज को ऊपर नीचे से उसकी जो डंठल जैसा होता है उसे निकाल लेंगे और हम इसकी कटिंग कर लेते हैं।
इस और देखिए इस तरह से हम छोटे-छोटे चॉप कर लेंगे प्याज को। और ये इस तरह से एक प्याज हम है और इसे हम महीन महीन चॉप करना है। और जब अब हमारा प्याज चॉप हो गया और यहाँ पे हम लिए हैं लहसुन, यहाँ आठ दस बारह कलियाँ लहसुन की हैं, इसे हमने छील लिया है। और अब हम जो है एक टमाटर लेंगे, बड़ी साइज़ का टमाटर है, और एक मिक्सर जार लेंगे, उसमें हम टमाटर के छोटे-छोटे टुकड़े करके हम उसमें डाल देंगे। और इसके साथ जो है हम एक डालेंगे अपनी कश्मीरी रेड चिली होती है ना सूखी वाली, वो भी डाल देंगे। उससे क्या होता है, थोड़ा सा कलर आ जाता है सब्जी में। या तो आप रेड चिली जो है कश्मीरी रेड चिली पाउडर डालिए या फिर इसमें इस तरह का डाल के आप साथ में पीस लीजिए। और जो लहसुन सारे थे उसमें से चार पांच कलियाँ हमने टमाटर में डाल दी। तो हमने टमाटर में क्या क्या पीसा, टमाटर पीसा, रेड चिली पीसी और थोड़ा सा लहसुन, इनको पीस के पेस्ट बना लिया। अब जो लहसुन बचे थे उन्हें हम जो है इस तरह से क्रश कर लेंगे ऐसे कर। अब हम चलेंगे गैस की तरफ। गैस पे हम कढ़ाई चढ़ा देंगे और कढ़ाई में जब थोड़ी सी गर्म हो जाएगी फिर हम उसमें सरसों का तेल डालेंगे। आप जो तेल खाते हो वो यूज़ कर सकते हैं, मैं सरसों के तेल में बना रही हूँ। सब्जियाँ ज़्यादातर सरसों के तेल में अच्छी ही लगती हैं। और हमने जो parwal रखे थे उन्हें हम जो है इस तरह से तेल में डालकर अब इसे हम फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए हमें डीप फ्राई नहीं करना है, सेलो फ्राई करना है। हल्के इस तेल में ही हम इस तरह से देखिए इनके कलर चेंज हो जाए इतना तक हमें फ्राई करना है। और ये देखिए कि काफ़ी चेंज आ जाते हैं, आपको दिख जाएगा पहले कैसे थे और अभी कैसे हैं। अब हम जो आलू काट के रखे थे उन्हें पानी में से निकाल लिए हैं। अब उन्हें भी यहाँ पे हम पानी में से छान कर निकाल लेंगे ताकि पानी ना रहे, और इसे डालकर यहाँ इसे भी भूज लेंगे। और आलू को जो है हमें मीडियम टू लो पे भीज भूजना है, क्योंकि हमें इसे सेवेंटी एटी परसेंट पूरा पका लेने का है आलू को। तो ये हमें मीडियम आंच पे इस तरह से भूनना चाहिए ताकि लाल भी हो जाए और जो है ऊपर से एक कोटिंग सी लाल लाल सी आ जाए और आलू भी सॉफ्ट हो जाए। अब उन्हें निकालने के बाद जो तेल बचा है ना उसी तेल में हम डाल बनाएंगे सब्जी। हमने बोला ना गर्मी का सीज़न है इसलिए बहुत सारे हम तेल या मसालों का यूज़ नहीं करेंगे। यहाँ पे उसी तेल में हमने जो प्याज को छोटे-छोटे चॉप करके रखे थे उसे यहाँ पर डाल देंगे। अब सारी जो सब्जियों बनने का तय है कि आप, आप जितना भूजेंगे उतनी अच्छी सब्जी बन के तैयार होगी।
अब हम जो इस प्याज के साथ जो हम इसमें हम लहसुन भी डाल देंगे। अभी तक हमने जो डाला था, तेल था, तेल में जीरा डाला था, हींग डाला था, थोड़ी सी मरीच डाली थी और प्याज डाल के भूज लिया है, उसमें थोड़े से लहसुन डाल दिए क्रश किए हुए। अब यहाँ सूखे मसाले डाल देंगे, हमारी प्याज हो चली है तो यहाँ पे हमने धनिया पाउडर डाला है, रेड चिली पाउडर डाला है और ये है हल्दी पाउडर। और साथ में हम डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला। अब यहाँ पे धनिया पाउडर वगैरह भी मैंने बहुत थोड़े थोड़े यूज़ किए हैं, क्योंकि मसाले वाली बनाना है पर मुझे बहुत सारा मसाला नहीं डालना है। गर्मियों में खाने में बहुत ही हैवी हो जाते हैं, इसलिए हमें बहुत लगेगी आपको लेकिन बहुत मसाले वाली सब्ज़ी है पर खाएँगे ना तो बहुत हल्की फील होगी। और यहाँ पे जो हमने टमाटर की ग्रेवी पीस के रखी थी, फ्रेश ग्रेवी, उसे भी इसमें डाल देंगे। तो उस टमाटर में हमने red chilli, dry red chilli डाली थी कश्मीरी, और जो है थोड़ा सा लहसुन और टमाटर डाल के पीसा था, उस पेस्ट को इसमें मिला दिया है। अब वो टमाटर प्याज वगैरह सबको साथ में हम डाल के अच्छे से भूजेंगे। अब यही सारे इम्पॉर्टेंट है पूरी सब्जियों के कि मसाला आपके देखिए कितना सूख गया है। मुझे इस तरह से सुखा देना है पूरा मसाला। मसाला भूजने में ही जो है पूरी सब्जी की अच्छी कितनी बनी है, सब कुछ है, सब मसाला भूजने पे ही डिपेंड करता है। अब यहाँ पे जो हमने टमाटर और सॉरी परवल और आलू भूज के रखे थे सेलो फ्राई करके, उसको इसमें मिक्स कर देंगे और साथ में हम मसालों के साथ अब फिर से आलू और परवल को कम से कम पाँच मिनट तक भूजेंगे इसे। ये भूजना बहुत इम्पॉर्टेंट है, सब कुछ आपका स्वाद उसी पे आता है। हाँ, ये सारे जो है हम मीडियम टू लो पे करेंगे, हाई फ्लेम पे मत करिएगा, मसाले जल सकते हैं, इसीलिए जो है हम इन्हें मीडियम टू लो आंच पे ही भूजते हैं। और ये भूजने में कोई जल्दीबाजी नहीं करनी है, कम से कम पाँच मिनट तक आप इसे अच्छे से भूजिए। हाँ, और चलाते भी रहना है क्योंकि यहाँ पे मसाले सूख सकते हैं। अब हमारे मसालों के साथ सब्जियाँ भुज गई हैं तो अब हम यहाँ पे डालेंगे एक कप पानी। वैसे मुझे इतनी ही ग्रेवी चाहिए थी, आपको ज़्यादा चाहिए, रोटी के साथ खाना है, चावल के साथ खाना है, उस हिसाब से आप ग्रेवी इसकी कम ज़्यादा कर सकते हैं, पर एक कप परफेक्ट है इसमें इस तरह से बनाने के लिए। अब यहाँ तक अभी तक मैंने नमक का यूज़ नहीं किया था, अब मेरा नमक पड़ गया है और ये हम इस नमक डालने के बाद कम से कम पाँच मिनट तक फिर पकाएंगे। और ये देखिए हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार हो चली है। वाह, लुक्स देखिए कितना प्यारा लग रहा है। बहुत जल्दी और बहुत अच्छी कम मसालों में बनकर तैयार हमारी सब्ज़ी। अब अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। और ये देखिए अभी तक जो लोग नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब करें और सभी लोग हमारे वीडियो को फुल वॉच करें, पूरा वीडियो देखें और साथ में शेयर करें, कमेंट्स करें, लाइक करें और जो है बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी नई नई recipe आप तक पहुंचे। ये देखिए कितनी अच्छी लग रही है, लुक्स यमी, स्वाद यमी और वाह, thank you ji.
देखिए कितनी प्यारी हमारी सब्ज़ी है। Thank you.